नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, नए संसद भवन का पीएम मोदी ने उद्घाटन तो कर दिया, पर इसको लेकर विपक्ष अपनी राजनीति से बाज नहीं आ रहा है। लगातार विपक्षी पार्टियों की तरफ से उटपटांग बयानबाजी की जा रही है। और बड़ी खबर आपको बता दें, एक ट्वीट सामने आया है RJD की तरफ से, जहां पे उन्होंने ताबूत की एक तस्वीर शेयर की है, साथ ही नए संसद भवन की तस्वीर को शेयर करके लिखा है कि ये क्या है। मतलब Rashtriya Janata Dal ने नए संसद भवन की तुलना एक ताबूत से की है, जिसको लेकर बीजेपी आग बबूला है। बीजेपी की तरफ से भी ट्वीट पे ट्वीट किए जा रहे हैं, मुंहतोड़ जवाब दिया जा रहा है। गौरव भाटिया ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि आज एक ऐतिहासिक पल है और देश गौरवान्वित है, आप नजर बट्टू हैं और कुछ नहीं, छाती पीटते रहिए, 2024 में देश की जनता आपको इसी ताबूत में बंद करके गाड़ देगी और नए लोकतंत्र के मंदिर में आपको आने का मौका भी नहीं देगी। चलिए, ये भी तय हुआ कि संसद देश का, ताबूत आपका। तो तमाम तरह की बयानबाजी चल रही है। जेडीयू का भी कहना है कि कलंक का इतिहास रचा जा रहा है, तो वहीं सुप्रिया सुले भी कह रही है उटपटांग बयानबाजी हर अलग-अलग पार्टियों की तरफ से बड़े-बड़े नेता कर रहे हैं, तो क्यों हो रही है राजनीति? इस पे बड़ी खबर और ताजा जानकारी के साथ मेरे साथ न्यूज़ रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. ये कैसी गंदी राजनीति है, नए संसद भवन की तुलना ताबूत से करना?
देखिए, बेसिकली दिक्कत क्या है कि आप प्रधानमंत्री मोदी से घृणा करते हैं तो आप करें, आपको उनको विरोध करना है आप करें, लेकिन एक तरीका है। इस ताबूत में बंद होने के लिए ही क्या RJD वाले लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे या फिर ये लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ने वाले हैं? आप बता रहे हो कि जो नई संसद है वो एक कब्रिस्तान है, और मैं आपको बता दूं कि इस ट्वीट के बाद से जिस तरीके से इसे आम आदमी पार्टी, कांग्रेस पार्टी के जो ट्रोल आर्मी है उसने इसको ट्रेंड कराने की जो कोशिश की है, जितना इसे फैलाया जा रहा है वो उसको लेकर न सिर्फ बीजेपी के लोग बल्कि प्रधानमंत्री मोदी भी काफी नाराज नजर आ रहे हैं कि आज तो शुभ दिन है, आप इस तरह से आप कंपैरिजन करोगे, और ये भी मूर्खतापूर्वक। आप ये समझिए कि राजनीति की स्थिति कितनी, उसकी जो अस्त-, उसका जो स्तर है वो कितना गिर गया है। ये rahul gandhi का then है। rahul gandhi जिस हिसाब से ट्रोल आर्मी के जरिए आप घटिया शब्दावली, घटिया बातें आप सोशल सोशल मीडिया के जरिए आप अपोनेंट के ऊपर, बीजेपी के ऊपर, प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर अटैक करते हो। इसका ये बीमारी जो है ये हर जगह पहुंच रहा है। आपने ताबूत लगा दी भाई, कोई अगर आपको कोई, देखिए आप एक पॉलिटिकल पार्टी है, राज्य में आप सरकार चला रहे हैं और आप इस तरह की घटिया स्तर के ऊपर ये सड़क छाप किस्म के अनपढ़ गंवार, तो कब क्या एक्सपेक्ट कीजिएगा? जिस पार्टी का लीडर वो ट्वेल्थ पास भी ना हो, उससे आप क्या एक्सपेक्ट कीजिएगा? आप इस तरह के घटिया, भाई मैं आपको बता देता हूं, जो RJD और विपक्ष के लोग जितने जो तमाशा कर रहे हैं कि ये बिल्डिंग ताबूत नहीं है, ये आपके लिए ताबूत भले ही होगा, जितनी भी पारिवारिक पार्टियां हैं उसको हिंदुस्तान की जनता ताबूत में पैक करके उसे समुंदर में जरूर फेंकेगी, लेकिन ये जो पार्लियामेंट का जो त्रिभुज आकार है ये कहां से आया है, इसकी भी जानकारी लोगों को होनी चाहिए। ये दरअसल शक्ति यंत्र जो है, जो कई सारे त्रिभुजों से मिलकर बनता है, उससे ये प्रेरित है। ये अपने आप में ये जो बिल्डिंग है वो हिंदुइज्म और हिंदुत्व के उस यंत्र से जुड़ा हुआ वो पूरा सिस्टम है। ये ऐसा भवन है कि जिसमें कम एरिया में भी ज़्यादा से ज़्यादा कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है, इसके ऊपर जो आर्किटेक्ट हैं उन्होंने विस्तृत जानकारी दी थी कि इन्होंने ये त्रिभुजाकार जो है वो क्यों चूज किया। आप इसको ताबूत बना करके पेश कर दे रहे हो कि ये ताबूत है। अब ये घटिया राजनीति का कोई कोई इसका तो कोई आप जवाब भी क्या दे सकते हैं। दिक्कत क्या है कि rahul gandhi ने ये प्रथा शुरू की कि आप जिस तरीके से जो कुछ भी होता है आप गालियां देना शुरू कर दो। आप देखिए, आप कांग्रेस वाले क्या कह रहे हैं, जयराम रमेश पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, लेकिन ये चमचागिरी करना, rahul gandhi को खुश रखने के लिए आप इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करेंगे। एक ताबूत बता रहा है और दूसरा प्रधानमंत्री मोदी को तानाशाह बता रहा है, और लैंग्वेज भी इस तरह का कि जैसे कोई सड़क पे चलता हुआ व्यक्ति जो पान की दुकान पे जो झगड़े होते हैं उस तरह का नेशनल पार्टी के नेशनल स्पोक्स पर्सन के Twitter हैंडल से जब संवाद होता है तो आप समझिए कि मिर्ची कितनी ज़्यादा लगी है। आपने तो तमाम कोशिशें कर ली कि भाई प्रधानमंत्री को रोक लेंगे, आपने तो तमाम कोशिशें कर ली कि भाई ये किसी तरीके से टल जाए, आपने तमाम कोशिशें कर ली कि इसमें विघ्न डाले। तो मैं कल भी मैंने कहा था कि ये हिंदुस्तान की प्रथा है। प्रथा ये है कि जब भी कोई संत महापुरुष राजा कोई यज्ञ करते हैं तो कुछ असुर उसमें आ जाते हैं विघ्न डालने के लिए। रामायण में आप पढ़ते होंगे कि भाई जब ऋषि मुनि यज्ञ किया करते थे तो ये दानव लोग, ये असुर लोग आते थे, हड्डियां फेंक जाते थे। तो प्रभु श्री राम भाई लक्ष्मण के साथ वहां वो जाते थे कि भाई कोई असुर आएगा तो उसको मार के भगाएंगे, तब ये भाग जाते थे। लेकिन फिर भी ये उद्दंडता से ये बाज नहीं आते थे। आपकी दिक्कत ये है कि आपके पास लोकसभा में सिर्फ एक सांसद है, ये RJD, ये तेजस्वी यादव की पार्टी, एक सीट है इसके पास। बात ये लोग ऐसे करेंगे कि जैसे लग रहा है कि बहुमत दो चार सौ सांसद जो है इन्होंने बिठा रखा है लोकसभा के अंदर में, और इनके विरोध करने से कोई बहुत बड़ी चीज हो जाएगी। कांग्रेस पार्टी ने जो राजनीति का जो संवाद है उसको सड़क छाप बनाया है, और इसलिए आप देखिए एक तरफ पूरा देश आज के समारोह को लेकर कि बिल्कुल गर्वान्वित महसूस कर रहा है, और ये सब वो कहते हैं ना अंगूर खट्टे हैं, तो आपको जो है मिर्ची इस बात के लिए लग रही है कि प्रधानमंत्री मोदी ने सीना ठोक के 2020 में एक चीज को शुरुआत की और वो कम समय में, रिकॉर्ड टाइम में इतना बड़ा काम कर दिया गया। अब कुछ मिनटों का अंतर है, प्रधानमंत्री मोदी पहली बार इस भवन के अंदर उनका भाषण भी होगा। आपको मिर्ची लग रही है, आप मिर्ची को जो है बिल्कुल संभाल के रखिए। विपक्षी पार्टियां, जो लोग इसका विरोध कर रहे थे, ये लोग, इन लोगों को तमाम जवाब जो है देश की जनता दे चुकी है। इनके तमाम झूठ कि ये Sengol जो है ये झूठ मूठ का कोई क्रिएट किया हुआ है, आप चारों तरफ से निरुत्तर हो गए। आपकी तमाम जो चीजें थी वो बिल्कुल फेल हो गई। आपके जो ये थे कि राष्ट्रपति को क्यों नहीं आपने बुलाया, अब देखिए क्या होता है, ये कितने छिछले लोग हैं भाई। आप ये बवाल क्रिएट कर रहे थे कि भाई दलित है इसलिए उनको पूजा पाठ में नहीं बैठने दिया जा रहा है, ये किया जा रहा है। दो व्यक्ति के खिलाफ एफआईआर दर्ज हुआ, खड़गे और केजरीवाल के पास, वो आर्गुमेंट ये लोग छोड़ दिए। अब ये लोग जो है कि भाई इसमें मसला खराब हो जाएगा तो ये मैदान छोड़ के भाग गए। अब वो आर्गुमेंट नहीं दे रहे हैं। आप सुप्रीम कोर्ट में चले गए कि एन के प्रकार जो है कोई स्टे लग जाए कि इसके ऊपर जो है वो कार्यक्रम रद्द हो जाए। क्या हुआ? सुप्रीम कोर्ट ने भी आपको डांट के भगा दिया। याचिकाकर्ता आपका स्पॉन्सर्ड याचिकाकर्ता विपक्ष की तरफ से गया था कि भाई राष्ट्रपति को बुलाना चाहिए, मोदी जी को नहीं करना चाहिए। क्या हुआ? सुप्रीम कोर्ट से भी आपको जो है लताड़ लगी। तो आपका कहीं कोई स्ट्रेटजी काम नहीं कर रहा है। कारण क्या है? कारण बहुत ही सिंपल है। इस महाप्रयोजन के ऊपर, इस यज्ञ के ऊपर, इस नई संसद के ऊपर और जिस हिसाब से हिंदुस्तान की संस्कृति को प्रधानमंत्री मोदी ने सबसे आगे रखकर इसका पूरा उद्घाटन किया, उसमें आप पूरी तरीके से फेल हो गए।
जी बिल्कुल, इनकी राजनीति नहीं चल रही है इसलिए उटपटांग बयानबाजी तो कर रहे हैं, लेकिन पूरे देश को इंतजार है कि पीएम मोदी अपने संबोधन में क्या बोलते हैं। उसके पहले पीएम मोदी का एक ट्वीट भी आया है जो अपने दर्शकों को हम दिखा रहे हैं। पीएम मोदी ने ट्वीट करके सभी देशवासियों को बधाई भी दी और बताया कि ये क्षण कितना इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, लेकिन उसके बाद भी लगातार राजनीति हो रही है। अपने संबोधन में क्या पीएम मोदी विपक्ष पर पलटवार करेंगे?
देखिए, मुझे नहीं लगता है कि प्रधानमंत्री को इस पहले भाषण में विपक्षियों के ऊपर जो है कोई भी बात कहनी चाहिए। मैं बार बार कहता हूं, हाथी चले बाजार और कुछ लोग भौंके हजार। ये कुछ लोगों को छोड़ देना चाहिए, इनको भौंकने दीजिए। ये बहुत ही गरिमामयी, ये एक ऐतिहासिक भाषण है। उस ऐतिहासिक भाषण का जो की जो पवित्रता है, उसकी जो पावनता है, उसमें इन सड़क छाप विपक्षी लीडर्स के ट्वीट और उनके जो विरोध हैं उसको इसके अंदर एक सेकंड के लिए भी जगह नहीं देनी चाहिए।
हालांकि एक और इतिहास रचेंगे, पचहत्तर रुपए का सिक्का भी लॉन्च किया जाएगा।
अभी देखिए, अब उसमें भी अभी लोग बोलेंगे भाई पचहत्तर रुपए क्यों डाले जा रहे हैं? भाई किया जा रहा है पचहत्तर इसलिए कि पचहत्तर साल पूरा हो रहा है, लेकिन आपको तो उस सिंबलिज्म का मालूम नहीं है। भाई आपको चाहिए क्या था? ये डेमोक्रेसी बचता तब इन विपक्षियों के पार्टी के हिसाब से कि ये सोनिया गांधी वहां पे फीता काट रही होती, तब सब कुछ ठीक होता। ये गुलामी मानसिकता से पीड़ित लोग हैं, गुलाम गुलामी मानसिकता के ये लोग प्रतीक हैं। ये परिवार के बदौलत पारिवारिक पार्टियां चलाने वाले लोग, इनसे कुछ भी अपेक्षा करना ये बेकार है। देश की जनता को आंखें खोलनी चाहिए। इस तरह के नेताओं को फौरन उसी तरह के ताबूत में राजनीतिक तौर पर जब चुनाव आए तो इन सब पार्टियों को इस ताबूत में बंद करके हिंद महासागर में विसर्जित कर देना चाहिए।
जी बहुत बहुत धन्यवाद जानकारी के लिए। तो उद्घाटन समारोह तो चल रहा है, उद्घाटन तो पीएम मोदी ने कर दिया, लेकिन समारोह की जो पूरी प्रक्रिया है वो दूसरे चरण में पीएम मोदी के संबोधन के साथ शुरू होगी। पीएम मोदी आज थोड़ी ही देर में नए संसद भवन से देश की जनता को संबोधित करेंगे, साथ ही पचहत्तर रुपए का सिक्का भी लॉन्च करेंगे। पर एक तरफ संबोधन की का पूरे देशवासियों को इंतजार है, तो वहीं दूसरी तरफ विपक्ष के कई बड़े-बड़े नेता जो हैं, जो राजनीति करने से बाज नहीं आ रहे हैं। कोई बता रहा है कि इतिहास का कलंक लिखा जा रहा है, तो कोई इस नए संसद भवन की तुलना ताबूत से कर रहा है। पर विपक्ष की राजनीति काम नहीं आने वाली। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.